כבר שנים שאיראן פועלת נגדנו, גם באופן ישיר.
Israel ने एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस को सीरिया की राजधानी Damascus में ईरानी दूतावास पर Airstrike कर ईरानी सेना के लेबनान और सीरिया के लिए वरिष्ठ commander brigadier general Mohammad Reza Zahedi और उनके डिप्टी मोहम्मद हादी हाजी रहीमी समेत सात अधिकारियों की हत्या करके ईरान को एक बड़ा जख्म देने का काम किया,
این شکست قطعا ادامه پیدا خواهد کرد.
जिसके बाद से ही पूरा ईरानी टॉप ब्रास तमतमाया हुआ है और इजराइल को इस हमले के भयानक अंजाम भुगतने की चेतावनी भी दे दी है। जिसके बाद से ही इजराइल के प्रधानमंत्री Netanyahu अपने घर और दूसरे देशों में इजरायली दूतावासों की सुरक्षा को चाक चौबंद करने में लगे हुए हैं। घर की सुरक्षा के लिए इजराइल ने अपने एयर डिफेंसेस को और मजबूत किया है और साथ ही अपने रिजर्व सोल्जर्स की छुट्टियां कैंसिल करके उन सब को ड्यूटी पर वापस बुला लिया है। Netanyahu को कहीं ना कहीं यह लगता है कि ईरान इजराइल के साथ सीधे युद्ध से बचने के लिए उसके किसी दूतावास को निशाना बना सकता है। इजरायली मीडिया के अनुसार भी विदेशों में सेवारत राजनयिकों ने चिंता जताई है कि उनके दूतावासों को ईरान अपना निशाना बना सकता है। The Jerusalem post की एक रिपोर्ट के अनुसार ईरान और उसके प्रतिनिधियों की ओर से दी जा रही धमकियों के कारण अट्ठाईस इजरायली दूतावासों और वाणिज्यिक दूतावासों को अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है। सीरिया पर ईरानी दूतावास पर इजरायली हमले के बाद आई रिपोर्ट में इजरायली राजनयिकों पर ईरानी हमले की बढ़ती धमकियों के बाद दुनिया भर में इजरायली दूतावासों को हाई अलर्ट पर रखा गया है। इसके अतिरिक्त कुछ राजदूतों से अनुरोध किया गया है कि वे अपनी सुरक्षा के डर से सार्वजनिक कार्यक्रमों में न जाएं। हालांकि इजरायली विदेश मंत्रालय ने मीडिया में आई उन खबरों का खंडन किया है कि ईरान की ओर से जवाबी कार्रवाई की धमकियों के बीच यरूशलेम दुनिया भर में अपने दूतावासों को बंद कर रहा है। आपको यहां यह भी बताते चले कि इजरायल ने ईरानी दूतावास पर हमले की अभी तक जिम्मेदारी नहीं ली है, जिसमें सीरिया में ईरान के शीर्ष इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स के साथ साथ उनके डिप्टी और अन्य पांच I R G C अधिकारी मारे गए थे। तेहरान ने इजरायल को दोषी ठहराया है और साथ ही बदला लेने की कसम भी खाई है।